अलार रह्मान उर्हीम, स्टुडेंट नौ वी कंटिन्यू आर लास एक्सराइज जब यह पार नेगेटिव यह फ्रेक्शन में आ रही थी तो अम्ली एक्सराइज को देख रहे थे अब भी कुश्टन नूमबर सिक्स से हम आगे ऑनवर्ड कुश्टन को डेखेंगे तो कुश्टन नूमबर सिक्स में इससे पहले यह फॉर्मूला जैसे रिमाइंड कर आ रहा हूं हमने यह पढ़ा था वन प्लस एन एक्स के लिए और इसमें कंटिशन अगर आपको याद हो तो वो क्या थी यह बाइनमिल सिरीज का फॉर्मूला था तो जैसे कि रमाइंडर रही अब चलते हैं कुश्टन नूमर सिक्स की तरफ चलते हैं और इसमें यहां पर गया रहा है इसमें एक जैसे कुश्टन नहीं इंपॉर्टन तो यहां पर उसने कहा है कि इस नियरली इक्वल टू वन देन कुव दैट हमने यह लेफ और राइट साइट को अपसमें इक्वल प्रूव करना है अब यहां पर डिफेंट एक चीज देदी है कि एक्स इस नियरली इक्वल टू वन क्या मतलब एड़ी एक्स और वन जो है यह एक दूसरे के क्रीब हैं बहुत क्रीब तरहीं हैं नौट दे अर इक्वल हम क्या कर रहे हैं हम इनको इक्वल लाना चाह रहे हैं तो जारी पर में अगर दो चीज एक्वल नहीं हैं तो हमें एक चीज में कुछ इना कुछ चीज एड़ करते हैं था कि एड दोनों अपस हो कौन सा नंबर थो आ Button सा है मैं नहीं क्या के सा नंबर है atomकल क्या कर देते हैं एक स्क्वैर और हैस कर दो बहुत किया था को ऐइस के मिनग्या है की बात करें, वहाँ पे किया था, तो यहाँ पे भी यही चीज़ है, तो सबसे पहले हमने क्या किया है, X और 1 को equal करने के लिए हमने क्या किया है, इसमें एक number add कर दी है, तो actually यह condition का मतलब यह है, कि X is equal to 1 plus H, got it, तो यह simple चीज़ से जी, अब आप क्या करें, जो हमने red में कर दी है, तो जहाँ जहाँ पे left side पे X था, मैंने क्या किया है, वहाँ पे 1 plus H replace कर दी है, okay, next चलें, अब binomial theorem लगा, binomial series लग रही है, और binomial series में सिर्फ मैंने बताया है, कि अब इसमें भी X square की tension नहीं आपने लेनी है, यानिक X square का तो लिखना की जरूरत ही नहीं है, means, सिर्फ दो term तक आपने open करना है, one plus H है, तो यह NH आज़ेगा, इसी तरह की वह हाँ आज़ेगा, और इसमें हम क्या करें, neglect कर हैं, H square है power, और equal की जगा मैंने क्या कर दिया, approximation का sign लगा दिया, अब क्या करेंगे, just P को अंदर multiply करेंगे, और Q का अंदर multiply करेंगे, और क्या करेंगे, दो H वाली values आ रही हैं, second और fourth, उसमें से H common निकाल लेंगे, अब अगर आप देखें, तो two squares के दरमियान negative बन रहा है, अगर two squares के दरमियान negative है, तो क्या होता है, एक दफ़ा एड़ करेंगे, और एक दफ़ा इसको क्या करेंगे, सब्टेट करेंगे, तो P plus Q, P minus Q, अब ये दो टम बन रही है, ये पूरी की पूरी टम है, ये टम है, इसमें से आप क्या करेंगे, P minus Q जो है, वो common निकाल लेंगे, तो इसको आप क्या करेंगे, इको एन वन का नाम दे रहे हैं, ये आपके पास क्या आगी है, left hand side आगी है, ओके जी, नेक्स चलते हैं, नेक्स अगर हम देखें, तो इसकी right hand side इसी question की solve करेंगे, और condition वो ही same ही दी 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 है, और condition क्या है, X is equal to one plus H, तो आप right side पे जाएंगे, आप एक से है, वहाँ पे क्या रप्लेस कर देंगे, one plus H, binomial series का इसरत, दो term तक formula apply करेंगे, red color में मैंने कर दी है, और A square and high power को हम neglect कर देंगे, तो आप देखेंगे कि यह तो एक step में answer आजगे है, तो equation one and two में अगर हम देखें, तो left and right side आपस में क्या आगी, equal आगी है, तो जो हमने फ्रूव करना था, वो हो चुका है, same question जी, seven भी है, same eight भी है, मैं seven solve कर रहा हूं, और seven में condition change द दी हुई है, वो देखते हैं, जी, वहाँ पे, यहाँ पे है कि पी माइनस क्यों स्मॉल, स्मॉल का मतलब कि है कि हम इसको किसी नंबर के equal ले ले लेते हैं, और वो स्मॉल क्या आजएगा, हमने उसको H का नाम दे दी है, और it means P की value क्या आजएगी, Q प्लस H आजएगी, या और जहां-जहां पे P है, mean अगर आप देखें, यह P था, मैंने red कर दी है, जहां पे रप्लेस की है, P की जगा पे आपने क्या किया है, Q प्लस H रप्लेस कर दिया है, ओके ठी, अब सिर्फ क्या करेंगे, निमिनेटर और डिनॉमिनेटर को आप सिंप्लिफाइगी करेंगे, आप के पास यह चीज़ा आ रही, और इसको सिंप्लिफाइग करते हैं, जी मैक्सिमम लेवल पे लेगे जाना है, इसको सिंप्लिफाइग करते हुए, तो सॉरी, इसमें चुके ज़रा एनिमिशन है वी है, तो थोरा सा यह टाइम लेता है, लोड लेने में, तो यह लास्ट क्यू कॉमन ले लिया, जो इसे इस कॉमन लेते हैं, उसे अंदर डिवाइड भी करते हैं, आप देखें, इसके बाद जो चीज़ कैंसल हो रही है, आफ्टर कैंसलेशन तो हमारा में पहला जो मकसद था, वन बनाना उपर निमिनेटर में भी हो गया है, और साथ ही हमने क्या कर दिया है, डिनोमिनेटर में भी वन बना दिया है, यहां तक कोई कंफियर्ण है, तो आप देख सकते हैं, अब फिर क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर वाला है, इसको आप उपर ले जाएंगे, इसकी पार क्या जाजएगी, तो यह पॉजिट वाले की तो भी टेंचन नही मैनिस वान है, तो इतना याद रखें जी, इन बोन को मर्टिप्लाई करके multiply करें एक देना है, और इसके बाद क्या करें, न को इसको से मर्टिप्लाई करएंगे, तो आप देख लेंगे, यह आ रहाएं और आप तैसके घाने हम टेटरें, इनको से मर्टिप्लाई करना और a square वाली value नहीं लिखनी और इसे बड़ी value नहीं लिखनी तो यह आपके पास आगी जी और फिर जड़ा यह वाले कटे कर लें ताकि जब राइट साइट को solve करें तो आपके लिए problem ना हो यह तो आपके पास क्या आजाएगा यह नंबर बान आजाएगी तो यह दी आपकी यह ने red color में उसको mention कर दिया है क्यों दोनों add होएंगे तो क्या आजएगा टू क्यू आजएगा पहले आप यह दोनों पर divide हो रहा है टू क्यू जो है टू क्यू को लगदा टू क्यू से कर लेंगे एच को टू क्यू से करेंगे तो आके पास यह चीज आजएगी मीन आप इन दोनों को multiply करके इदर लिख लें तो अगर आप देखें तो आपकी यह equation 2 आ चुकी है और 1 और 2 से आपके पास क्या हुआ है रिज़र्ट अंड साइड और राइट एंड सेम आगे और यही हमने क्या करना था प्रू करना था ओके जी नेक्स चलते हैं question number 8 भी इसी कर दी है क्वे एक student ने बोला था कि सर यह तीनों ही हो जाएं तो बैतार है सर मैंने इसमें तीनों add कर दी है तो इसमें क्या था के N and N are nearly equal mean small N and capital N are nearly equal और अगर इन दोनों को equal करना तो क्या करेंगे जी हम एक में क्या क्या कर देते हैं N में वो H add क्या क्या किया है capital N is equal to N plus H त और को हम निगलेक्ट कर दें, तो अगें जी, सिंपल है, अब आप क्या करें, लेफ्ट अंड साइड लें, कैपिटल N की जगा N प्लस H पुट कर दें, और इसको हम क्या करते हैं, दोनों को एड करेंगे, 2N आ जाएगा, मजीद सिंपलिफाई करेंगे, तो 2 को अंदर की है, डिनोमिनेटर में पहली टर्म को 1 बनाना था, तो 4N हमने क्या की है, कॉमल निकाल लिए है, कॉमल निकालने का यह हुआ गए, यह सारी चीदें आपस में कट जाएंगी, और नीचे 1 बन चुके है, और अगर नीचे 1 बन गया है, पहले तो हम पावर सेप्रेड ले ले में टर्म, उसको हमने उठाया और उपर ले गए हैं, तो पार के आगी, नेगेडिव 1 ओवर 2, तो अब जस्ट यहां पे हमने क्या करना है, बाइनोमिन सीरिज अप्लाई करनी है, और सिर्फ दो टर्म तक अप्लाई करनी है, नेगलेक्ट कर लेंगे जी, और अगर आगर आ कर दिया है, इसको मेंचन, अगें थोड़ा सा स्पीड में इसलिए का रहा हूं कि यह सिंप्लिफिकेशन है, अगर आप गोर करें तो यह वैलियू जो है, इसमें से कट जा रही है, अगें, इसमें कहें कि यह नीचे यह 8N है, इधर 1 बना रहा है, और 2N की जगा 1 बना रहा है, तो अगर आप देखें तो यह चीज अव्टर कैंसलिशन हो रही है, मैं रेपीट कर देता हूं आपके लिए यह आपके बास आ रहा है, और इसमें से कैंसल हो रहा है, नेक्स चलेंगे, तो इसी को मैं सिंप्लिफाइव करके लिख रहा हूं आपके लिए, जी, तो यह ओपर ले जाएंगे power minus one or two आ जाएगी और ऊपर वैसे positive है तो हमें टेंचन नहीं है तो इस minus one or two को एदर multiply करें बट पहले के लिए हम क्या करेंगे binomial series लगाएंगे सो यहां पर हम क्या करते है binomial series लगा देते हैं यह देखें one plus n h minus one को इस लगाएश multiply करें bracket open कीजिएगा H वाल एक जगा गटे कीजिएगा LCM ले ली जएगा और अगर आप और करें तो आपके पास आपका जो required answer I mean equation 2 आ गई है और चेक करें कि equation 1 और 2 जो होंगी वापस में equal होंगी so from equation 1 और 2 we have left hand side is equal to right hand side which complete our proof तो ये तीन question थे थी important है और मैंने गोशिश की इसको एक ही जगा पर करने की next चलते है next question number आपका 9 के 4 part 9 10 ये एक जैसे ही है actually ये last सारे इसी तरह ही है तो 9 का मैं एक part कर रहा हूँ और इसमें किया जी identify the following series as binomial expansion सबसे पहले तो इसको binomial series expansion की form में लिखना है और पर जब answer आ जाजएगा तो उसका sum भी करना है तो मज़े की question है paper point है ये important है जी ये question आपके बात दिया है सबसे पहले आपने इसको compare कह लेना है किसके साथ आपने भी formula पढ़ा था one plus n next n into n minus one वाला हमने ये सारा मैंने इसको बिल्कुल इसके नीचे इसके नीचे इसलिए लिखा है का compare करते हो सानी होगी तो ये मैंने cube तक हमारा formula जागो बलकि square तक है cube की भी जरूरत नहीं होगी question में दिया है cube तक लिख लिए है लेकिन जब compare करेंगे तो square तक ही है अच्छा अब इन दोनों एक्फ़ेइन को हमने क्या करना है compare करने है इन दोनों series को हमने क्या करना है compare करना है बैने red color इसलिए रही है देखें one कone 一 corley रखने का फाइदा कोई नी हिन हमने actually कहा चाहिए यह n और X यह दो थार्म जो हमें यह चाहिए तो हम क्या करते हैं Second term को Second term की एक्वार कर देते हैं जिसको मैंने Red Color दे दी है तो जब Second term को करेंगे तो यह आ जेगा यहां से आप X की value निकाल लें और say this is your equation number 1 बड़ा Simple सा method है दी तो क्या किया है Second term को Second term की एक्वार रखा है इसी तरह 다음 term को 3rd time के एक वर राक लें और इसको equation number किसका नाम दे देंगे 2 अब आप क्या करेंगे equation 1 में से x की value निकाल के इदर put कर देंगे यानि कि put equation 1 जो होगी equation 2 में put करेंगे तो देखते हैं जी आगे जी तो put equation 1 and 2 x यह आप माइनस 1 over a 10 रख़ा है अब आप क्या करें देखें यह 8 n था negative का square positive हो जाएगा 8 n आजएगा 64 n square आजएगा 1 into 3 यह into का sign है point ना लिखिएगा वो क्वाले ने mistake की वही है तो यह dot mid में लिखिएगा इसको simplify कर रहे हैं और cancellation देखते हैं दी क्या और 128 cancel हो रहा है और क्या हो रहा है n n square एक n कट जाएगा और बाकी आपके पास यह again cross multiply कीजिएगा और n को उदर ले जाएंगे तो आपके पास value क्या जाएगी minus 1 over 2 तो हमारी एक value आ चुकी है और इसको आप किस में put करेंगे ती शाबाज इसको आप equation number 1 में put करेंगे 1 मैंने इस तरह corner पे याद आने के लिए लिख दी है आपको दोबारा लिखने की जरूरा नहीं है आप क्या करें इसमें x की value n की रखेंगे तो x आ जाएगा 1 over 4 तो यही दो चीज़े आपने इंटेडूस करवाई थी थी तो यह दोनों चीज़ें आ गही है तो इसका मतलब 1 प्लस x की power n के इसके एकवल आ गया x की यह और फिर क्या करें ब्रैकेट में जरह LCM ले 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 और एक स्टेप यहाँ पर क्या हुआ चुक्के पार क्या थी माइनस 1 over 2 थी तो मैंने नियुमिनेटर डिनुमिनेटर को शफल की है क्योंकि अगर यह माइनस 1 over 2 इसकी पार आ उपर जा गया यह पॉजिटिव हो जागी और उपर बाला है जब नीचे आगा तो नेगिटिव होगी 4 का अंडर रूट आ जागा 2 और 5 का यह तो उसने यह भी कहा था कि इसका sum भी करो तो यह आपके पास sum भी आ गया तो question number 9 और 10 आपके पास है सही है 11 से लेकर 13 तन एक टाइप है और वो भी इसी से मिलती ही जुलती है थोड़ा सबस आगे करना है तो जल्दी से उसका भी एक पार्ट कर लेती है ताकि से exercise को wind up करें अगर बाकी किसी question में मसला हो तो आप जरूर बूर सकते हैं मैंने question number कौन सा का रहा हूँ 11 का रहा हूँ हम वन बना लेते हैं कैसे बनेगा हम दोनों तरफ क्या कर लेते हैं वन एड कर लेते हैं कोई मसला जी तो इसमें थोड़ा से difference होई है कि दोनी तरह से हमने कही है वन एड की है अब इसको compare कर लें किसके साथ one plus x की power and वही बाइनोमल सीरीज का formula again मैंने दो ही color की हैं जिसना पिछला question था red one को red one के equal रेक लें और purple को purple के equal means second को second के equal और third term को third term के equal एक और चीज मैंने इसमें लिख दी है एक्वाइन 3 बना के ताके जब last पे करें क्योंकि इसमें सेम ही था इसमें y का दिया वाद है तो इसलिए मैंने इन दोनों को भी वापस में equal लिख दिया थाके आगे solve करते वे असानी हो अच्छा खेर पिछले method की तरह चलते हैं तो x को equation one को किसमें put कर देंगे आप equation two में put कर दें तो देखिएगा one को two में करें जिसना बिल्कुल पिछला बार्ड की है ये cancellation हो रही है cross multiply करेंगे और answer भी मैंगा ये same ही आ रहा है जो भी हमने पिछले question में निकाल ला है और n को जब आप one में put करेंगे तो फिर same आ रहा है नहीं है थोड़ा सा different minus two by three इसको आप equation three में यादा वो three में ने इसले लिखा था ताकर compare करते बसा नहीं हो तो x और n की value लिख लेंगे method वही है जी LCM लेंगे और आपके पास same pattern पे आ जाएगा सिर्फ फरक ये आया है कि left side पे यहां पे one plus y आ गया पिछले question की अगर हम बात कर रहें तो okay जी अब यह question यहां से आगे stand हो रहा है जो nine और eleven का difference किया है कि अब आपने एक चीज़ प्रूव करनी थी और वो square की form में तो आप सबसे पहले तो under root खतम करें under root खतम करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है दोनों तरफ square लेना पड़ता है तो हम दोनों तरफ square लेने जी left side पे square का formula open करें a square b square plus 2ab right side पे यह 3 आ जाएगा इसको और simplify का लें अब इसके factor शेक्टर बलके factor की तो जरूरर नहीं actually prove यही करना था जो purple में कि y square 2y minus 2 is equal to 0 तो यह भी important question है जी यह थारी आज का lecture hopefully आपके लिए lecture full full होगा अगर कोई problem हो तो आप feel free हो के question जरूर पूछ लिया करें मेरी कोशिश होती है कि मैं as only as possible उसका answer दे सकूँ so that's it for now